जैहिंस आती हो तो एससी सिस्चसल एक्जामनेशन 2022 के उलाइन एक्जामनेशन का लाज डेट चार जनवरी होने वाला है तो अगर आपने अभी तक इसमें आवेदन नहीं किया है तो आप इसमें जल से जल आवेदन कर दिजे क्योंकि 12 पास मेरलें फिमें दोनों कंडिटर इ और फिरेंस इस बार इसकी वैकंशी हो सकता है कि जस्ट डबल हो जाए अभी इसकी वैकंसी दोगनी होने का नोटिफिकेशन तो जारी नहीं किया गया है 15 यह बढ़ेगी तो इस बास एचसल में भी वेकंसी बढ़ेगी तो आप लोग दिजेगा किवल 12th Past Candidate आवेधन कर सकते हैं किन्तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपने आवेधन कर दिया है तो किस कारण से आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है क्योंकि अभी SSGD में बहुत सारे Candidate का फॉर्म रिजेक्ट हुआ है तो अगर आपने ये गलती की है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है यह मैं आपको पहले क्यों बता रहा है क्योंकि अभी आपके पास मौका है इसका करेक्शन विंडो आएगा तो अगर आपने ये गलती की है तो आप इसे अभी से सुधार सकते हैं जिससे कि आपका फॉर्म रिजेक्ट ना हो तो चलिए उसके बारे में बात कर लेते हैं कि इस बार SSGD में किस कारण से फॉर्म रिजेक्ट किये गए थे और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि आप अ लेतेस्थ अबड़े आपको हमारी चैनल पर मिल जाते हैंiones अगर आपने टेलिग्राम को जो आयान किया है तो टेलिग्राम को जो जोआन कर लिजिएगा वहां पर जोबी लेतेस्ट अपडेट होता है मैं इनिफ़ो करता रहता हूं जो भी City आती है कोई भी अप्डेट आत आपको मिल जाती है यहां पर जो भी previous year में question पूछे गए हैं उन सभी का collection इस book में आपको मिल जाएगा तो इसे आप buy कर लेजएगा क्योंकि यह आपके तयारी के लिए बेहतर होने वाला है आपके तयारी को boost करेगा क्योंकि आपको पता होगा कि previous year में जो भी question आते हैं वहीं जाएगा online buy कर सकते हैं या फिर आप अपने nearest market से भी buy कर सकते हैं तो चले फिनस यहां पर आप सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आपका form reject किस कारण से होगा देखें सबसे ज़्यादा form reject किये जाते हैं वह photograph and signature के कारण reject किये जाते हैं तो सबसे पहले अगर आपने photo and signature blur लगा करते हैं उसका हाइट and win manage नहीं करते हैं तो इनकी photo बहुत ही small हो जाती है तो इस कारण से भी उनका form reject हो जाता है तो maximum form यहां पर photograph and signature के कारण reject किये जाते हैं और अगर आपने photo spectacles के साथ लगाए हैं अर्था चसमे वाला photo लगाए हैं तो आपका form reject हो जाएगा तो अगर आपने यह गलती की है तो इससे आप अभी से सुधार सकते हैं और यहां पर हम बात करेंगे signature को लेकर तो signature आपका जो होना चाहिए वह बिलकुल से तो वह भी reject हो जाएगा तो सिंपल सा कहने का मतलब यह है कि आपका signature होना चाहिए वह readable होना चाहिए वह अच्छे से पढ़ने में आना चाहिए तो आपका form accept होगा otherwise reject हो जाएगा तो यहां पर के वाद तीन कारण होते हैं इसका form reject होने का पहला photograph दूसरा signature and third होता है अगर आपने form दो बार apply कर दिया है तो अगर आपने दो बार apply कर दिया है या फिर दो रिजन से apply कर दिया है तो आपका form यहां पर reject हो जाएगा तो यह आपको नहीं करना है आपको एक बार ही form apply करना पड़ेगा तो यहां पर दे सकते हैं अगर आपका photo simple सा इस तरीके से है तो यहां पर अगर आपने डेट वाली फोटो लगाई है या फिर विदाव डेट वाली फोटो लगाई है दोनों एसेप्ट होगा तो बहुत सारी लोग इसको लेकर भी कन्फ्यूज होते हैं कि हमने डेट वाली लगा दी है या फिर विदाव डेट वाली लगाई है तो आपने क कोई भी फोटो लगाया है uzいます होजाएक चाहिए उसके ना हो और सब के और सरह धिसकता किस मिश्टेक हो चलिए कर आ है या फिर कोई वी इस अपने दिखा रहा है कि किस डेट से आप इसे सुधार सकते हैं तो देखे फ्रेंग ये SSC CHSL का official notification है इसमें already edit बिन्टो दे दिया गया है यहाँ पर दे सकते हैं आप अपना form जो edit कर सकते हैं अथा सुधार सकते हैं अगर आपका कोई mistake हो चुका है तो आप 9 जनवरी से इसे edit कर सकते हैं 4 जनवरी इसके online अवेदन का last date रहेगा उसके बाद 9 जनवरी को आप इसमें कुछ भी mistake किये हैं तो इसे सुधार सकते हैं 10 जनवरी तक अर्था 2 दिन का time यहाँ पर दिया गया है उसके बाद यहाँ पर दे सकते हैं अर्थार फर्वरी एंड मार्च में आपका exam conduct होगा अर्थार फर्वरी एंड से आपके exam start हो जाएंगे तो यहाँ पर जो expected है कि लगबग 25 फर्वरी तक आपके exam start हो जाएंगे तो final इसका exam date भी आ चुका है आप अपनी तयारी पर जादर से ज्यादा focus कीजिए कि आपके पास बहुत ही कम time बचा हुआ है लगबग एक से दो महीने का time बचा हुआ है तो इसी time के बीच आपको अपनी तयारी को करना होगा बाकि फ्रेंस आपको form status check करने के लिए Google पर SSC लिके search करना होगा आप Google पर SSC करना होगा यहां पर आपको अपना registration number एंटर करना होगा उसके बाद यहां पर password एंटर करना होगा जो भी आपका password होगा आपने SSC के form फिलिंग के टाइम जो भी बनाया होगा उसे यहां पर एंटर करके इस capture को फिल करके इसे login करेंगी अब जैसे आप login करेंगे तो आपका dashboard open होके आ जाएगा यहां पर आपने जो भी form एप्लाइ किया होगा सभी का history open होके आ जाएगा अब आपको इस वाले section में जाना होगा सब्सक्राइब करना होगा यहां पर आने के बाद आपको इस application status होता है provisionally accepted अर्थात आपका form उनके पास receive हो चुका है बाकि उस पर क्या action होता है आपका form accept होता है या फिर रिजक्ट होता है वो आपके exam date से 10 दिन पहले बताया जाएगा अभी उनके पास form receive हो चुका है यहां पर देख सकते हैं कुछी तरीके से लिखा होना चाहिए application receive बाकि इस content not verify पर आप ना जाएए अगर आपका form इस तरीके से आ रहा है application receive दिखा रहा है payment status complete दिखा रहा है तो आपका form यहां पर final accept हो चुका है बाकि यहां पर जिनका payment status यहां पर stamp दिखा रहा है अर्थाथ जो SC, ST candidate होंगे या फिर female candidate होंगे तो यहां पर उनका payment status इस टैम्ट दिखाएगा तो उनका इसलिए सो करता है क्योंकि उनका फिल नहीं लिया जाता तो इसलिए उनका यहां पर stamp सो करता है कि आपका फिल माफ है अर्थाथ आपका फिल नहीं लिया गया है तो उसे आप परसाद नहीं हुए वह भी आपका form रेसेप्ट हुआ है बट यहां पर आपका केवल यह लिखा होना चाहिए कि application received अगर ऐसा लिखा है तो आपका form उनके पार receive हो चुका है तो चले मिलते हैं आप लोगों से फिर किसे नेक्ट वीडियो में तब तक लिए जाएंगे